नमस्कार मित्रों, मैं अमरेंद्र तिवारी स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से अपने YouTube channel BodhisattvaPCS में। एज you know कि we are following Bihar special current affairs revision marathon series और आज इसका चौथा दिन है। जैसा कि मैंने पहले बताया कि डे बाय डे हम मंथली करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे बिहार स्पेशल, जो जनवरी 2021 से दिसंबर 2021 तक का होगा। आज हम अप्रैल 2021 के बिहार स्पेशल उन सारे करंट अफेयर्स को देखेंगे, करंट डेवलपमेंट को देखेंगे जो आने वाले 67वीं BPSC एग्जाम, BPSC का जो CDPO का एग्जाम होने वाला है उसके लिए, बिहार एसएससी का जो एग्जाम होता है और BPSSC लाइक Bihar daroga वगैरह का जो भी एग्जाम होता है बिहार स्पेशल, सबके लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। तो आप इसे शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। और यदि आपने प्रीवियस वीडियो मिस किया है तो राइट कॉर्नर पे जो आई बटन का सिंबल आ रहा है उस पर आप क्लिक करके देख सकते हो, या नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है उस पर आप क्लिक करके देख सकते हो। और किसी भी तरीके का pdf notes यदि आपको चाहिए, pdf notes जो हम शेयर करते हैं नीचे दिए गए टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर करते हैं, तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं।
करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। देखिए, जैसा कि मैंने पहले बताया कि इस वीडियो में हम कवर करेंगे अप्रैल 2021 के बिहार स्पेशल करंट डेवलपमेंट के बारे में, जो आने वाले एग्जाम्स के लिहाज से इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पहली स्लाइड की पहली इंपॉर्टेंट न्यूज़ है बिहार के 7 जिलों के बारे में। इसमें बताया गया है कि पूर्णिया, कटिहार, भागलपुर, मधेपुरा, सहरसा, खगड़िया और समस्तीपुर, ये 7 ऐसे ज़िले हैं जिसमें मक्का उत्पादकता जो है 50 क्विंटल प्रति एकड़ से अधिक है। आपको बताना चाहूँगा कि कुल मक्का उत्पादन के मामले में जो है टोटल मेज प्रोडक्शन जो होता है इसमें बिहार जो है दूसरे स्थान पे है। तो आप बताइए कुल उत्पादन, आप नीचे कमेंट करके बताएं कि उत्पादन और उत्पादकता में क्या अंतर होता है। ठीक है, अगली न्यूज है बिहार के 12 पंचायतों के बारे में। इनका चयन जो है बेहतरीन काम के लिए राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2020 के लिए किया गया है। इसमें कुछ इम्पोर्टेंट पंचायत हैं, देख लेते हैं। सीतामढ़ी के सुरसंड की बगाड़ी ग्राम पंचायत को नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव पुरस्कार से नवाजा गया है। वहीं कोसियमा ग्राम पंचायत जो नालंदा डिस्ट्रिक्ट में है को बाल हितैषी ग्राम पंचायत पुरस्कार प्रदान किया गया है। और राव पंचायत के बारे में बताया जा रहा है कि जो कि गया सदर में है, इसको दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है। वहीं बात करें जिला परिषद नालंदा के बारे में, तो इसको जो है दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार से भी इसे भी नवाजा गया है।
तो देखिए स्टैटिक पोर्शन के लिए भी ये पंचायत जो है इम्पोर्टेंट तो है ही, और आपको पता होगा कि BPSC का जो प्रीवियसली डेट डिसाइड था 67वीं BPSC का पंचायत चुनाव के लिए ही एक्सटेंड हुआ था और जनवरी में गया था। तो पंचायत जो है इस बार के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। तो आप लक्ष्मीकांत से ज़रूर पंचायत के पूरा चैप्टर को लाइन बाय लाइन याद कर लेना, ताकि कोई भी जो यहाँ से रिलेटेड प्रश्न पूछे आप उसको हल कर सको। अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि जिसमें बताया गया है कि केंद्रीय गृह मंत्रालय ने अरवल जिला के कुर्था थाना को जो है बिहार का सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन घोषित किया है। पेन का कलर चेंज करते हैं। बिहार में हल्दीराम द्वारा 500 करोड़ रुपए का फूड प्रोसेसिंग यूनिट लगाया जाएगा। यह यूनिट मुजफ्फरपुर में लगाई जाएगी। आपको पता होगा, यदि आपने बिहार इंडस्ट्री को फॉलो किया होगा तो बिहार में जो है फूड प्रोसेसिंग यूनिट का काफ़ी ज़्यादा भविष्य है, क्योंकि बिहार जो है मोस्टली एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी है बिहार की। तो यहाँ पे कोई भी फूड प्रोसेसिंग स्टार्टअप करना चाहे या यूनिट बैठाए तो उसका भविष्य जो है काफ़ी सुनहरा है। अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, बिहार सरकार के द्वारा घोषित किया गया है कि भागलपुर में जल्द ही विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना करी जाएगी। देखिए, मैं आपको एक सजेशन देना चाहूँगा, जहाँ तक मेरा अनुभव है कि आप कभी भी करंट अफेयर्स को यदि आप फॉलो कर रहे हो ना, तो उससे कुछ स्टैटिक पॉइंट अगर मिले, जैसे विक्रमशिला विश्वविद्यालय, तो विक्रमशिला हम स्टैटिक पोर्शन एंशिएंट हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं, तो आपको स्टैटिक पोर्शन भी साथ साथ थोड़ा सा एक बार देख लेना चाहिए, क्योंकि ये करंट अफेयर्स से अटैच्ड है। तो हो सकता है कि जो आयोग है, बोर्ड है, वह डायरेक्ट यहाँ से ना पूछे कि करंट डेवलपमेंट क्या हो रहा है यहाँ पे, और सीधे इससे पूछ दे विक्रमशिला विश्वविद्यालय से संबंधित एंशिएंट तथ्य जो भी है उससे। तो कभी भी आप करंट अफेयर्स और उसे स्टैटिक जो पोर्शन है दोनों साथ साथ तैयार करो। अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाने की मोस्ट प्रोबेबिलिटी है, तो आप इसे ध्यान में रखना। हर थाली में बिहारी तरकारी, यह एक तरीके का इनिशिएटिव है। यह तरकारी मार्ट वेब पोर्टल है जिसका उद्देश्य जो है बिहार की सब्जियों को व्यवसायी स्तर पर देश में फैलाना है, ठीक है। और यह सुविधा पटना, मोतिहारी, पूर्वी चंपारण के लिए उपलब्ध होगी अभी फिलहाल। अगली न्यूज़ स्वामी सहजानंद सरस्वती जी के बारे में है, और यह आपको पता होगा कि यह किसान आंदोलन के और रिलेटेड नेता रहे हैं। हमारा बिहार जो है इनकी कर्मभूमि रहा है, और तो इन्हीं की एक आत्मकथा है मेरा जीवन संघर्ष, ठीक है। मेरा जीवन संघर्ष, इसकी पढ़ाई जो है अमेरिका के मिडल्टन के वेस्लिनियन वीवी में होगी, वेस्लियन वीवी मतलब विश्वविद्यालय में की जाएगी। तो देखिए यहाँ एक स्टैटिक पार्ट अटैच है स्वामी सहजानंद सरस्वती, ये तो खुद बिहार BPSC के लिए जो है काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहते हैं, हमेशा इनसे रिलेटेड एक प्रश्न जरूर रहता है। तो आप देखिए आप यहाँ से करंट अफेयर्स और प्लस स्टडी पोर्शन जरूर तैयार करना और साथ साथ नीचे कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसा पसंद आ रहा है। हमने टारगेट करा है कि यदि इस सीरीज के अंतर्गत आप लोग 10K subscriber पहुँचा दे रहे हैं तो हम जो है BPSC 67 BPSC mains के लिए डिजिटल बोर्ड पे जो है पूरा कोर्स जो है फ्री में अवेलेबल कराएंगे, हमारे चैनल के द्वारा अवेलेबल कराया जाएगा। ठीक है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, सब्सक्राइबर बढ़ाएं ताकि हम भी मोटिवेट हो सकें आपके लिए अच्छे अच्छे काम करने। बिहार के औरंगाबाद ज़िले में उच्च स्तर की मैग्नीशियम चट्टानों की खोज की गई है। तो कहाँ पे मैग्नीशियम चट्टानों की खोज की गई है बिहार में? औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में। मिशन 5.5.0, देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि जलवायु परिवर्तन को देखते हुए जल जीवन हरियाली अभियान चला रही है बिहार सरकार, और इस अभियान के तहत इन्होंने निश्चय किया है कि हर साल जो है करोड़ों पौधे लगाए जाएंगे। और इसी मिशन के तहत मिशन 5.0 है, मतलब पांचवा चरण है, जिसमें सरकार द्वारा ये इनिशिएटिव लिया गया है कि इस बार जो है 5 करोड़ पौधारोपण किया जाएगा। आगे बताया गया है कि मुजफ्फरपुर जिला में राज्य का पहला मेगा फूड पार्क जो है केंद्र सरकार ने मंजूरी दे दी है मेगा फूड पार्क के लिए। तो कोई आपसे एक प्रश्न पूछे कि बिहार राज्य का पहला मेगा फूड पार्क कहाँ पे स्थापित किया गया है या जाने जा रहा है, तो मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में। अगली important news national cyber crime report से रिलेटेड है। इसमें बताया गया है कि बिहार के पटना जिला में सबसे अधिक जो है साइबर क्राइम की घटनाएं हो रही हैं। अगली न्यूज़ है बिहार के जो पटना में स्थित महावीर मंदिर है, काफ़ी फेमस मंदिर, इसमें जो भगवान को प्रसाद चढ़ाया जाता है ये नौवेदम होगा, मिसप्रिंट है। तो FSSAI के द्वारा जो है blissful hygiene offering to God का प्रमाण पत्र दिया गया है। ये बिहार के लिए भी काफ़ी जो है प्राउड मोमेंट है। स्मार्ट सिटी रैंकिंग में पटना का 29वां स्थान, भागलपुर का 53वां, बिहार शरीफ का 54वां और मुजफ्फरपुर का 81वां स्थान है। तो आप याद रखना शहर और ये जिला के नाम और उसका क्या स्टेटस है स्मार्ट सिटी रैंकिंग। छपरा के निवासी और 2012 में द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित रहे हैं हरेंद्र सिंह। इनको जो है अमेरिकी पुरुष हॉकी टीम का मुख्य कोच जो है मेन कोच नियुक्त किया गया है। अगले स्लाइड्स की इंपॉर्टेंट न्यूज हैं कारोबारियों और निर्यातकों के बारे में बिहार के। इसके लिए सरकार ने इनकी सहूलियत के लिए जो है लॉजिस्टिक पॉलिसी लाए जाने की घोषणा की है। नेपाल की अरुणा पनबिजली प्रोजेक्ट जो है बिहार के सीतामढ़ी से भी गुजरेगी, यह चीज़ ध्यान में रखना। अरुणा पनबिजली प्रोजेक्ट, ठीक है, किस नदी पे है ये कमेंट करके बताइए। अब्दुल बारी सिद्दीकी जी को बिहार बैडमिंटन संघ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगली इंपॉर्टेंट न्यूज है चक बिहार के बारे में। या चक बोले तो चकबंदी के लिए एक नया सॉफ्टवेयर बिहार सरकार के द्वारा डेवलपमेंट कराया गया है।
एलिवेशन ऑफ लाइफ नामक पुस्तक जो है, यह एक पुस्तक है और इसके लेखक हैं अनुराग आनंद। इसे एशिया बुक रिकॉर्ड में जो है शामिल किया गया है। ये थे अप्रैल मंथ के important current development Bihar special, जो आने वाले 67वीं BPSC exam, CDPO exam, Bihar SI, BSSC के जितने भी एग्जाम्स हैं सबके लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। तो आप इसे शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। और कल का pdf जो है नीचे दिए गए टेलीग्राम ग्रुप में जो है मैंने अवेलेबल करा दिया है, तो यहाँ से आप इसको ज्वाइन करके देख सकते हो। हम फिर मिलेंगे कल, तब तक के लिए शाइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।